Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे रैबेप्राज़ोल टैबलेट्स के बारे में और सीखेंगे उसके बेसिक यूज एंड करेंगे detail pharmacological study. The expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being one lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series, video lecture PharmaRocks के ऐप ऊपर। Android यूज़र है तो Android ऐप डाउनलोड करें, iPhone यूज़र है तो ऐप स्टोर पर से डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। अब समझिए रैबेप्राजोल के बारे में, तो it is a class of medication called proton pump inhibitors. कि जो हम प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स की स्टडी करते हैं तो उसी में से ये एक मेडिकेशन है रैबेप्राजोल, and it is a medication that decrease the stomach acid. तो रैबेप्राजोल का जो मेन काम है वो है कि वो आपके स्टमक के अंदर प्रोड्यूस होता जो एसिड है उसको कम करवाता है। तो डिक्रीज द स्टमक एसिड, कि स्टमक एसिड का जो प्रोडक्शन हमारे स्टमक के अंदर होता है उसको कम करने का काम करता है, और वो अपना काम करेगा by inhibit the proton pump, because कि जब हमारे बॉडी के अंदर एसिड का प्रोटो जो प्रोडक्शन होता है तो उसके अंदर ये प्रोटॉन पंप हेल्प करते हैं। अगर आप ये प्रोटॉन पंप को ही बंद कर देंगे, इनहिबिट कर देंगे, तो आगे जाके ऑटोमेटिकली जो एसिड का जो प्रोडक्शन है वो कम हो जाता है। इसके कारण जो रैबेप्राजोल ऐसे मेडिकेशन हम कह सकते हैं कि जो स्टमक एसिड का जो प्रोडक्शन है वो कम करती है, डिक्रीज करवाती है। And it is taken by mouth and it is a prescription based medication, so don't do the self medication. यहाँ पे आप देखो तो don't do the self medication, उसका रीज़न ये है कि उसके ये जो कंटेनर मैंने आपको साइड में दिखाया है उसका पैकिंग जो है उसके ऊपर ये जो मैं हाईलाइट कर रहा हूँ वो आपको पता होगा कि ये रेड लाइन है। रेड लाइन मतलब कि जो लाल लकीर हम कहते हैं, लाल लकीर का मतलब ये है कि प्रॉपर आपको हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स के डायरेक्शन एंड सुपरविजन के साथ ही यूज़ करनी चाहिए। उसका सेल्फ मेडिकेशन करना डेंजरस होता है, because यहाँ पे भी देखो लिखा है कि डोजेस के अंदर as direct by the physician, storage भी लिखा है कि store in a cool and dry place and keep out of reach of children, बच्चों से उसको दूर रखनी है। तो ये था basic about the रैबेप्राज़ोल medicine. अब उसके अलग अलग डोजेस फॉर्म देखें तो टैबलेट तो उसका अवेलेबल है ही, बट साथों साथ उसके इंजेक्शंस भी मार्केट के अंदर अवेलेबल है। और ये लायोफिलाइज पाउडर रहता है इंट्रावेनस यूज़ के लिए, और साथ में ये डब्ल्यू एफ आई जो हम कहते हैं कि वाटर फॉर इंजेक्शन दिया जाता है। ये लायोफिलाइज पाउडर ये वायल के अंदर होता है और ये वाटर फॉर इंजेक्शन को यूज़ करके आप उसका इंजेक्शन प्रिपेयर कर सकते हैं कि जो इंट्रावेनसली पेशेंट को दिए जाते हैं। आगे समझते हैं उसके बेसिक यूज़। तो सबसे पहला जो उसका बेसिक यूज़ वो है पेप्टिक अल्सर डिसीज़ के ट्रीटमेंट के अंदर, कि जो पेप्टिक अल्सर होता है, गैस्ट्रिक अल्सर होता है, तो उसके ट्रीटमेंट में यूज़ करते कि आप यहाँ पे देखो तो पेप्टिक अल्सर के अंदर जो यहाँ पे स्टमक के अंदर अल्सर जैसे प्रोड्यूस होते हैं तो उसके इलाज के अंदर रैबेप्राजोल के टैबलेट्स जो है वो प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। फिर गैस्ट्रोइसोफेगल रिफ्लक्स डिसीज़ कि जिसको हम जीईआरडी कहते हैं, तो जीईआरडी के ट्रीटमेंट में भी ये यूज़ किया जाता है कि जिनका एसिड एक्सेसिव प्रोड्यूस होता है और वो ये इसोफेगस के अंदर आ जाता है, एसिड का रिफ्लेक्स होता है ऊपर की और आपकी फूड पाइप के अंदर। फिर excess stomach acid producer production, कुछ लोगों के अंदर एसिड का प्रोडक्शन बहुत ही ज़्यादा होता है, एक्सेसिव स्टमक एसिड प्रॉब्लम, जिसके कारण उनको एसिड एसिड एसिडिटी जैसा होता है। ज़ोलिंजर एलिसन सिंड्रोम के अंदर यूज़ किया जाता है। Relieve the symptoms of acid reflux, कि एसिड रिफ्लक्स होता है तो आगे जाके वो जी आर डी डिसीज़ ना बने उसके लिए पहले से या प्रिवेंटेशन के तौर पे रैबेप्राजोल के टैबलेट पेशेंट को प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। ट्रीटेड डिओडिनल अल्सर, कि डिओडिनल के, के एरिया के अंदर जो अल्सर होता है स्टमक के, उसको ट्रीट करने के लिए भी रैबेप्राजोल यूज़ किया जाता है। गैस्ट्रिक एसिड रिलेटेड प्रॉब्लम, कि गैस्ट्रिक एसिड काफ़ी एक्सेसिव प्रोड्यूस हो रहा है, उसके कारण स्टमक के लाइनिंग्स डैमेज हो रहे हैं काफ़ी ज़्यादा एसिड्स के कारण। और लास्ट हम देखें तो true treat the condition of acidity. तो ये जो आपके गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक रिलेटेड जो प्रॉब्लम होते हैं उसके अंदर मेन प्रॉब्लम ये है कि एसिड ज़्यादा प्रोड्यूस होना, एसिड रिफ्लक्स होना, और वो ज़्यादा एसिड के कारण कई बार आपको पेप्टिक अल्सर हो जाता है। एसिड रिफ्लक्स के कारण गैस्ट्रोइसोफेगल रिफ्लक्स डिसीज़ वगैरह होते हैं, तो ये सभी के इलाज के अंदर रैबेप्राजोल जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। अब समझते हैं उसके डोज के बारे में। तो normally 20 milligram orally once a day, तो उसके कंटेनर में भी आप देखो यूजुअली 20 मिलीग्राम्स के ये टैबलेट्स अवेलेबल होते हैं और ये दिन में एक ही बार लेना है, वंस अ डे। कि समझो कि आप जो भी टाइम आप फिक्स करते हैं टैबलेट्स लेने का, कि समझो कि आप खाना खाने के बाद लेते हैं प्रॉपरली, या फिर दिन में जो भी आपने कोई फिक्स टाइम आपको दिया है फिजिशियन ने, तो उसके अकॉर्डिंग टू दिन में एक ही बार उसको लेनी है। So take as per the direction of physician. Duration of therapy is four to eight week. कि यूजुअली ट्रीटमेंट का जो टाइम पीरियड हम कहें तो चार से लेकर आठ वीक तक ये टैबलेट्स जो है वो पेशेंट खा सकता है। अगर हम बात करें डोजेस के वन टू इलेवन ईयर की एज के लिए, और समझो कि वेट 15 किलोग्राम या फिर उससे कम है बच्चों का तो 5 milligram orally once a day. तो उनके लिए जो डोज रहता है सिर्फ पाँच एम जी वंस अ डे, और एज समझे से 12 साल या उससे ज़्यादा है तो 20 milligram orally once a day. तो ये खास याद रखें कि जब समझो कि एज जो है वो चिल्ड्रन की एज में है, वन टू इलेवन ईयर की एज है, तो उस वक्त पाँच मिलीग्राम जितना डोज इनफ रहता है। फिर बात करें ड्यूरेशन ऑफ थेरापी, कितने महीने तक उसकी थेरापी चलती है, तो अप टू एट वीक्स, ज़्यादा से ज़्यादा आप आठ वीक तक उसकी टैबलेट प्रिस्क्राइब कर सकते हैं नॉर्मल कंडीशन के अंदर। अब बात करें ज़ोलिंजर एलिसन सिंड्रोम कि जो जेड ए सिंड्रोम हम कहते हैं, तो उसके अंदर जो इनिशियल डोज रहता है रैबेप्राजोल का वो है 60 milligram orally once a day, दिन में एक बार once a day 60 milligram orally. तो ये जो टैबलेट्स है वो समझो कि पेशेंट तीन टैबलेट एक साथ ले सकता है ज़ोलिंजर एलिसन सिंड्रोम के अंदर। ये जो डोज है ओनली फॉर दिस वन, इसलिए मैंने यहाँ पे खास आपके लिए टाइटल लगाया कि usual usual adult dose for Z E syndrome. तो ये है इनिशियल डोज। फिर जो मेंटेनेंस डोज रहता है 60 milligram orally two times a day, कि मेंटेनेंस मतलब कि जो इनिशियल डोज से सो समझो कि डिसीज थोड़ा कंडीशन प्रॉपर हो चुकी है तो आगे जाके आप उसका जो डोज है वो रिड्यूस कर सकते हैं कि जो वंस अ डे 60 मिलीग्राम लेता था वो अब आगे जाके patient 60 milligram orally two times a day ले सकता है या फिर 100 milligram orally once a day. तो मेंटेनेंस डोज के दौरान कई बार डोज इंक्रीज भी किया जाता है, डिक्रीज भी किया जाता है, तो डिपेंड है पेशेंट के कंडीशन के ऊपर। So regular checkup is necessary during the treatment to adjust the dose, कि डोज एडजस्टमेंट के लिए रेगुलर चेकअप करना जरूरी है, specially for Zollinger Ellison syndrome के अंदर। बाकी जो नॉर्मल जो कंडीशन है उसके अंदर तो जैसे प्रीवियस स्लाइड के अंदर हमने देखा तो ये 20 मिलीग्राम्स के tablet once a day that is enough. अब बात करें कि एसिड किस तरह से आपके बॉडी के अंदर प्रोड्यूस होता है और वो अलग-अलग ये जो gastric acid related, stomach acid related problem करता है। तो acid is secreted by the parietal cell in the proximal two third of the stomach. तो आप स्टमक को इमेजिन करिए तो स्टमक का जो टू थर्ड पोर्शन होता है तो वहाँ पे पेरिएटल सेल होते हैं। तो ये पेरिएटल सेल जो है वो प्रोड्यूस करवाते हैं स्टमक एसिड। तो किस तरह से होता है, तो समझो कि ये एक समझो कि आप यहाँ पे एक देख लो तो ये वाला जो पूरा पोर्शन की जो, जो रेड लाइन, जो येलो लाइन के सेंटर में आ गया, तो ये पूरा समझ लो पेरिएटल सेल का ये रीजन है।
ये पेरिएटल सेल का जो रीजन है, वहाँ पे प्रोसेस हो रही है गैस्ट्रिक एसिड के प्रोडक्शन की। ये वाला स्लाइड है, स्लाइड जो समझो कि ब्लड है तो यहाँ पे जो भी प्रोड्यूस होता है पेरिएटल सेल से तो ये साइड जाएगा ब्लड के अंदर तो इनटू ब्लड। और ये साइड से जो रिलीज़ हो रहा है, वो जा रहा है आपके गैस्ट्रिक पीट के अंदर मतलब कि ये जो है वो स्टमक के अंदर जा रहा है। तो ये साइड है, वो हम लिख सकते हैं टुवर्ड्स द स्टमक, कि ये वाला जो है स्टमक की ओर जा रहा है एसिड और ये साइड जो है वो ब्लड। अब जो सिंपल प्रोसेस आप समझ लीजिए, यहाँ पे होता क्या है तो ये आपका पेरिएटल सेल है। ये पेरिएटल सेल के अंदर H2O and CO2 के बीच में रिएक्शन होती है और यहाँ पे इन्वॉल्व होता है ये एंजाइम जिसको हम कहते हैं कार्बोनिक एनहाइड्रेस। ये एंजाइम के कारण H2 और CO2 के बीच में रिएक्शन हो के H2CO3 जो है वो प्रोड्यूस होता है। H2CO3 आगे जाके H plus and HCO3 minus के अंदर कन्वर्ट होता है, उसका आयोनाइजेशन होता है, दो पोर्शन के अंदर वो कन्वर्ट होता है। अब जो HCO3 minus था वो आपके ब्लड के अंदर जाता है, तो ये बाहर निकल जाता है। देखो उसका डायरेक्शन भी दिखा है कि ये पेरिएटल सेल में से बाहर निकल के ये ब्लड के अंदर मिक्स हो जा रहा है कि ये वाला जो पूरा ये स्ट्रीम है, ये वाला स्ट्रीम ब्लड का स्ट्रीम है, तो ये ब्लड के अंदर चला गया। अब जो H plus था, तो H plus travel करता है आपके यहाँ पे स्टमक के अंदर, और यहाँ पे ये जो आप देख सकते हैं कि जो रेड कलर का ये जो दिखाया है that is a proton pump. तो ये प्रोटॉन पंप क्या करवाता है, ये जो H plus की हाइड्रोजन आयन को हम प्रोटॉन भी कहते हैं, तो ये प्रोटॉन जो है उसको पंप करेगा कहाँ, तो आपके स्टमक रीजन के अंदर। तो H plus तो आप यहाँ देखो बहुत सारे H plus यहाँ पे स्टमक के अंदर आ चुके हैं। अब सेम टाइम पे क्या होता है, जो ब्लड के अंदर रहा जो क्लोराइड है वो पेरिएटल सेल के थ्रू ट्रैवल करके पहुंचता है आपके ल्यूमेन ऑफ गैस्ट्रिक भी, मतलब कि आपके स्टमक के अंदर आ जाता है। तो पहले से H plus तो था ही, अब क्लोराइड भी आ गया। तो आप देखो अब केमिस्ट्री में चले जाओ तो H plus and C L minus दोनों कंबाइन होके क्या बनाते हैं, H C L, hydrochloric acid. और ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड मतलब कि हमारा गैस्ट्रिक एसिड की जो हमारे स्टमक के अंदर प्रोड्यूस होता है। तो इस तरह से एसिड जो है वो आपके स्टमक के अंदर प्रोड्यूस होता है। तो हमारा जो ये मेडिकेशन है प्रोटॉन पंप इनहिबिटर क्या करेगा, ये प्रोटॉन का जो पंप है ये रेड कलर का उसको बंद कर देगा, जिसके कारण भले यहाँ पे क्लोराइड माइनस प्रेजेंट है फिर भी H plus नहीं होगा तो HCl बनेगा ही नहीं, और HCl नहीं बनेगा तो ऑटोमेटिकली गैस्ट्रिक एसिड जो है वो कम हो जाएगा।
तो gastric acid is digestion by creating the optimal pH for pepsin and gastric lipase and stimulating pancreatic bicarbonate secretion की ये जो H two C O three जो कहा जाता है कि जो पैंक्रिएटिक बायोकार्बोनेट सिक्रेशन है उसका आगे इस तरह से प्रॉपर दो पार्ट में डिवीज़न होता है। H plus आपके ल्यूमेन में पहुंचता है स्टमक के, क्लोराइड भी आ जाता है और एच सी एल तैयार होता है। बट रैबेप्राजोल क्या करेगा, ये रैबेप्राजोल कि जैसे हमने प्रीवियस स्लाइड में देखा कि जो प्रोटॉन पंप था ये प्रोटॉन पंप को बंद कर देगा। कोई भी पीपीआई कि चाहे रैबेप्राजोल यूज़ कर रहे हैं, ओमीप्राजोल, पैंटोप्राजोल, जितने भी प्राजोल वाले प्रोटॉन पंप इनहिबिटर से ये प्रोटॉन पंप को इनहिबिट कर देते हैं, जिसके कारण गैस्ट्रिक एसिड का जो सिक्रेशन है वो कम हो जाता है। This might imply that stimulation of acid secretion by meal is necessary for the optimal inhibition of gastric secretion. अब जब पर्सन हेल्दी होता है तो उसके अंदर प्रॉपर अमाउंट में गैस्ट्रिक एसिड का सिक्रेशन होना ज़रूरी है कि जिससे फूड का अच्छे से डाइजेशन होता है। बट जब एक्सेसिव एसिड प्रोड्यूस होता है तो उस वक्त ज़रूरी है उसको कम करना। तो इस तरह से ये प्रोटॉन पंप को इनहिबिट करके ये मेडिकेशन अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देती है। अब समझते हैं उसके साइड इफ़ेक्ट्स। तो increase the risk of gastric neoplasia. तो गैस्ट्रिक नियोप्लाजिया का जो रिस्क है वो इंक्रीज करवा सकती है। उसके बाद देखो तो किडनी के ऊपर उसकी असर होती है। प्रोटॉन पंप इनहिबिटर के ये कॉमन SIDE EFFECT है कि चाहे आप रैबेप्राजोल लेते हैं, पेंटोप्राजोल, तो किडनी डिसीज करवा सकती है। उसके बाद तीसरा हम देखें तो कुछ लोगों को कॉन्स्टिपेशन होता है, कुछ लोगों को डायरिया होता है, फीलिंग वीक मतलब कि थकान होती है, थ्रॉट इन्फ्लेमेशन होता है, लीवर डिसीज हो सकती है उसके कारण, फिर फ्रैक्चर्स हो सकते हैं, बोन के ऊपर उसकी असर होती है। एंड गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक के अंदर हमने देखा कि जीआई ट्रैक के अंदर वो कॉन्स्टिपेशन या फिर डायरिया करवा सकता है। एंड गैस्ट्रिक नियोप्लाजिया की जो हम कह सकते हैं कि जो कैंसरस कंडीशन कई बार होते हैं वो भी करवा सकती है। एंड डिमेंशिया मतलब कि loss of memory, language and problem solving and other thinking abilities, कि डिमेंशिया ऐसी कंडीशन होती है कि जिसके अंदर मेमोरी लॉस होता है, लैंग्वेज लॉस होती है, प्रॉब्लम सॉल्विंग आपका कम हो जाता है एंड थिंकिंग एबिलिटी ये सब रिड्यूस हो जाती है। तो ये सब कॉम्प्लिकेशंस हम कहें तो आपके ब्रेन रिलेटेड है। तो ये सब साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं कि जब अगर कोई पर्सन उसको ओवरडोज के अंदर यूज़ करता है, एक्सेसिव यूज़ होता है जब रैबेप्राजोल्स का।
अब समझते हैं उसके CONTRAINDICATIONS. तो people with known hyper sensitivity to rabeprazole and proton pump inhibitor, अगर आपको पता है कि आपको हाइपर सेंसिटिविटी होती है, एलर्जिक कंडीशंस हो जाती है रैबेप्राजोल या फिर कोई भी प्रोटॉन पंप इनहिबिटर से, तो उसको यूज़ ना करें। फिर बात करें कि diarrhoea from infection with Clostridium difficile bacteria, कि जो क्लोस्ट्रीडियम के जो बैक्टीरिया होते हैं उसके कारण समझो कि डायरिया हुआ है, तो ऐसे कंडीशन में रैबेप्राजोल यूज़ ना करें। इनएडिक्वेट विटामिन बी ट्वेल्व, कि आपके बॉडी में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी है तो भी उसको यूज़ ना करें। Low amount of magnesium in the blood, कि ब्लड के अंदर मैग्नीशियम आपका कम है, लीवर रिलेटेड आपको प्रॉब्लम है, किडनी के अंदर इन्फ्लामेशन है, या फिर इंटरस्टाइटियल नेफ्राइटिस की जो कंडीशन हम कहते हैं कि नेफ्राइटिस मतलब कि किडनी के अंदर आपको इन्फ्लेमेशन है, रीनल इन्फ्लेमेशंस कहे जाते हैं, ऐसे लोग रैबेप्राजोल को यूज़ ना करें। ऑस्टियोपोरोसिस जिनको है, बोन रिलेटेड जो प्रॉब्लम है कि जो पोरस बोन हो जाते हैं, वीक बोन हो जाना या फिर ब्रोकन बोन है, तो ऐसे कंडीशन वाले लोग रैबेप्राजोल को यूज़ ना करें, बिकॉज जो हमने साइड इफ़ेक्ट्स देखे तो किडनी के ऊपर उसकी असर होती है, बोन फ्रैक्चर करवा सकता है, लीवर के ऊपर असर करा सकता है, एंड एक्सेसिव लेने के कारण आपको डायरिया या फिर कॉन्स्टिपेशन भी करा, तो ऐसे कंडीशन ऑलरेडी आपको प्रेजेंट है तो ऐसे कंडीशन में रैबेप्राजोल को अवॉइड करें। तो प्रेगनेंसी के दौरान बात करें तो rabeprazole is not recommended during the pregnancy as there is no any proper evidence about its safety. उसके सेफ्टी के कोई ऐसे एविडेंस नहीं है कि जिससे हम उसको प्रिस्क्राइब करें प्रेगनेंसी के अंदर, तो रैबेप्राजोल इज़ नॉट रिकमेंडेड। इसलिए मैंने खास रेड कलर से यहाँ पे आपको देखा है, तो गलती से भी रैबेप्राजोल प्रेगनेंसी में यूज़ ना करें, कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं आगे जाके। Medicine call omeprazole which is similar to rabeprazole, it is safe during the pregnancy, कि जो रैबेप्राजोल जैसी जो ओमीप्राजोल है वो सेफ होती है, तो उसके अल्टरनेटिव में आप रैबेप्राजोल के बजाय ओमीप्राजोल यूज़ कर सकते हैं। बट फिर भी समझो कि आपको सिंपल एंटासिड सिरप से ठीक हो जाती है कि जो प्रेगनेंसी के अंदर कई बार जो एसिड रिफ्लक्स जैसा होता है, हार्ट बर्न जैसे कंडीशन होती है, एसिडिटी जैसा आपको एसिडिटी जैसा आपको फील होता है, तो ये जो एंटासिड्स होते हैं जिसके अंदर मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, सिमेथिकॉन या फिर डायमेथिकॉन, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड वगैरह होता है, कि जिसको हम नॉर्मल एंटासिड सिरप्स कहते हैं, कि सिर्फ जो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया होते हैं, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का मिक्सचर होते हैं, वो जो है वो काफ़ी इजी रहते हैं कि जिससे कोई SIDE EFFECT भी ना हो और आपका गैस्ट्रिक एसिड ऑटोमेटिकली कम होता है। तो ये था special lecture about the rabeprazole tablets. Thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस कर सकते हैं study material, test series, VIDEO LECTURE PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। सो Android यूज़र है तो Android ऐप डाउनलोड करें, iPhone यूज़र है तो ऐप स्टोर से डाउनलोड करें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.